Hello Dosto, welcome है आपका मेरे चैनल The Untold Ambedkar में। दोस्तों, इस वीडियो में हम dr ambedkar जी और subhash chandra bose जी की एक मुलाकात के बारे में बात करेंगे। मुलाकात बहुत ही छोटी थी और इसके बारे में ज़्यादा जानकारी भी उपलब्ध नहीं है, पर ये एक ऐतिहासिक घटना है जो dr ambedkar जी के अनुयायियों को पता होनी चाहिए, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और हम इस वीडियो में ये भी जानेंगे कि dr ambedkar जी क्यों ऐसा मानते थे कि गांधी जी से नहीं तो subhash chandra bose जी से डरते थे ब्रिटिश। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने जो जानकारी ली है वो मैंने Dr Ambedkar writing and speeches volume 17 part 2 से ली है। घटना 22 जुलाई 1940 की है। उस समय subhash chandra bose जी ने कांग्रेस से खुद को अलग कर लिया था, या कहे कांग्रेस ने उन्हें अध्यक्ष पद से हटा दिया था। बताया गया है कि उस वक्त subhash chandra bose काफ़ी परेशान और बेचैन थे और भारतीय जवानों की सेना इकट्ठा करना चाहते थे ताकि वो ब्रिटिश साम्राज्यवाद से लड़ सके। 22 जुलाई 1940 को subhash chandra bose मुंबई आए और उन्होंने गांधी जी, बैरिस्टर जिन्ना और dr ambedkar जी से मुलाकात की। subhash chandra bose चाहते थे कि उनके इस मिशन में उन्हें dr ambedkar जी का भी सहयोग मिले। इस मकसद से मुलाकात की गई थी। इनके बीच क्या चर्चा हुई इसकी पूरी जानकारी तो अवेलेबल नहीं है, पर dr ambedkar जी ने subhash chandra bose जी से कुछ सवाल ज़रूर किए जिनकी जानकारी उपलब्ध है। dr ambedkar जी ने subhash chandra bose जी से पूछा कि क्या आप चुनाव में कांग्रेस के खिलाफ अपने प्रत्याशी खड़े करेंगे या नहीं। subhash chandra bose जी ने इस सवाल का नकारात्मक जवाब दिया। दूसरा महत्वपूर्ण सवाल dr ambedkar जी ने पूछा कि आपकी पार्टी का अछूतों की समस्याओं पर क्या रवैया है। subhash chandra bose जी ने जो जवाब दिया उस जवाब से dr ambedkar संतुष्ट नहीं हुए और वो मुलाकात वही खत्म हो गई। दोस्तों, subhash chandra bose जी और dr ambedkar जी अपने तरीके से देशभक्त थे। dr ambedkar जी का मानना था कि देश आज़ाद करने से पहले देश की गुलाम जनता को आज़ाद करना जरूरी है। दोनों के कार्य करने के तरीके में अंतर होने के कारण दोनों एक साथ लड़ाई नहीं लड़ सके। दोस्तों, बीबीसी को दिए एक इंटरव्यू में dr ambedkar जी ने subhash chandra bose जी के बारे में एक महत्वपूर्ण बात कही थी। बीबीसी के प्रतिनिधि ने dr ambedkar जी से सवाल किया कि क्या गांधी जी के बिना भारत को राजनीतिक आज़ादी मिल सकती थी या नहीं। जवाब में dr ambedkar जी कहते हैं कि गांधी जी के बिना भी भारत को राजनीतिक आज़ादी मिल सकती थी, पर उस आज़ादी को मिलने में थोड़ा समय लगता और वो भारत की जनता के लिए फायदेमंद भी होती। आगे dr ambedkar जी कहते हैं कि भारत को ब्रिटिशों से आज़ादी मिली, इसका कारण वो subhash chandra bose जी को मानते हैं। dr ambedkar जी कहते हैं कि मेरे अनुमान से लेबर पार्टी ने भारत को आज़ाद करने का निर्णय जिन कारणों की वजह से लिया उनमें मुख्य कारण subhash chandra bose जी के द्वारा तैयार की जा रही इंडियन नेशनल आर्मी भी है। ब्रिटिश इस सोच में थे कि भारत में कुछ भी हो जाए या भारत के राजनेता चाहे कुछ भी कर, पर वो ब्रिटिश आर्मी में जो भारतीय जवान है उनके ब्रिटिशों के प्रति ईमानदारी को नहीं बदल पाएंगे। इसके विपरीत ब्रिटिशों ने ये देखा कि उनके आर्मी के जवान अब subhash chandra bose की बनाई इंडियन आर्मी की तरह अब वो भी अपनी एक पार्टी या बटालियन से जुड़कर ब्रिटिश राज को खत्म करना चाहते थे। dr ambedkar जी कहते हैं कि ब्रिटिश जानते थे कि भारत में उनका शासन आर्मी के दम पर ही टिका हुआ है और वही आर्मी अब उनके प्रभाव से बाहर हो रही थी। ब्रिटिशों के पास अठारह सौ सत्तावन का अनुभव भी है, जब ब्रिटिश आर्मी के जवानों ने अठारह सौ सत्तावन में बगावत कर दी थी। और ब्रिटिश ये भी जानते थे कि यूरोप से वो इतने जवान नहीं ला सकते थे कि वो भारत पर कब्जा बनाए रखे। तो दोस्तों, इस तरह से dr ambedkar जी ने subhash chandra bose जी को भारत की राजनीतिक आज़ादी के लिए जिम्मेदार माना है। इस पर आपकी क्या सोच है ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसे किसी इन्फॉर्मेटिव टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।